Hello everybody, welcome to KAG Education. देखिए, द हिंदू के ट्रांसलेशन पैसेज, पैसेज ट्रांसलेशन में आपका स्वागत है। आज हम SET15 को डिस्कस करने जा रहे हैं। इसमें हमने द हिंदू का एक, अ, पैसेज लिया है जिसका हम ट्रांसलेशन करेंगे और उसके वोकैब और ग्रामर को भी समझेंगे। लेकिन कल से ही मैंने एक नया चीज़ भी इसमें इंक्लूड किया था जो कि बहुत ही बेहतरीन है। इसमें आपको बहुत सारे वोकैब्स एक बार में भी याद हो जाएंगे और वो टेक्निक है रूट वर्ड की टेक्निक। इस रूट वर्ड के द्वारा हम एक रूट वर्ड पकड़ते हैं, उसमें उससे बनने वाले सारे मीनिंग्स को एक साथ ही बहुत अच्छे से समझ पाते हैं। जैसे आज का जो हमारा रूट वर्ड है, कल हमने लिया था ए यू डी ऑड, ऑड का मतलब होता है हियर, सुनना। आज का रूट वर्ड हमने लिया है पैथ, पी ए टी एच। जहां पर भी पैथ होगा वहां वो फीलिंग और डिजीज से रिलेटेड होगा और इसके हमने बहुत सारे वर्ड्स लिए हैं। मतलब ओवरऑल कहूं तो पैथ से रिलेटेड सारे वर्ड्स आपको इसी वीडियो में तैयार हो जाएंगे। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। सबसे पहले हम पैसेज को पढ़ लेते हैं, द हिंदू के इस पैसेज को, उसके बाद हम वोकैब्स को तैयार करेंगे। सबसे पहले हम हमेशा की तरह सबसे पहले हम पढ़ते हैं कि हेडिंग क्या है और हेडिंग को समझकर हम थीम को डिस्कस करते हैं और फिर हम पढ़ते हैं। तो आज की इस SET15 में एक बहुत ही अच्छा खुशखबरी भी है और वो खुशखबरी ये है कि केबीसी स्टार्ट होने वाला है। कौन बनेगा करोड़पति, आप सभी लोग परिचित हैं इससे। केबीसी बहुत जल्द इसी लॉकडाउन के पीरियड में स्टार्ट होने वाला है और इसकी शूटिंग स्टार्ट हो गई है। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा लॉकडाउन लगा है तो शूटिंग कैसे हो सकती है, तो इसमें वही चीज बताया गया है कि क्या-क्या मिस-, अ, अ, प्रिकॉशंस लिए गए हैं और किस तरह से ये काम हुआ है। तो इन सभी चीजों के बारे में यहाँ पे डिस्कशन है। Now we should start. Amitabh Bachchan shoots for KBC during lockdown. Amitabh Bachchan KBC के लिए लॉकडाउन के, लॉकडाउन के दौरान केबीसी की शूट करते हैं या फिर शूट किया। शूट करते हैं क्यों लिखा है, क्योंकि हेडिंग जो होती है वो हमेशा प्रेजेंट इंडेफिनिट में होती है। प्रेजेंट इंडेफिनिट की पहचान क्या होता है कि वर्ब के साथ हमेशा उसमें एस लगा देते हैं। तो ये है प्रेजेंट इंडेफिनिट की पहचान। जब जो सब्जेक्ट हो वो सिंगुलर हो, यहाँ अमिताभ बच्चन सिंगुलर है, इसलिए शूट्स, सूट में हमने एस लगा दिया ताकि हम वर्ब की जो ओरिजिनल फॉर्म होती है वो प्लूरल होती है, अगर उसमें एस या एस जोड़ दिया जाए तो वो सिंगुलर फॉर्म में हो जाती है, तो इसीलिए हमने यहाँ एस लगाया है। तो मैंने आपको ये भी बताया था कि क्यों ऐसा किया जाता है, ताकि हम उस इवेंट को हम ताजगी दे सकें और न्यूज़पेपर में सभी जगह प्रेजेंट इंडेफिनिट का यूज होता है। तो शूट किया इन्होंने केबीसी को ड्यूरिंग लॉकडाउन, लॉकडाउन के दौरान। And sufficient precautions was taken. Sufficient का मतलब होता है पर्याप्त, प्रिकॉशन का मतलब होता है एहतियात, वॉज टेकन यानी पर्याप्त एहतियात बरता गया। वॉज टेकन मतलब पैसिव फॉर्म में है, एहतियात बरता गया। ठीक है, आगे अब हम देखते हैं, अमिताभ बच्चन जी को आप जानते हैं, केबीसी का यहाँ पे आप लोगो भी देख सकते हैं।
इफ, यहां पर हम लोग पढ़ते हैं, इफ नहीं लिखा है, the twelfth season of the popular game show has made its selection process completely digital amid the coronavirus pandemic. बारहवां सीजन एक बहुत ही प्रसिद्ध गेम शो का हैज मेड इट्स, यानी एक बहुत ही प्रसिद्ध गेम शो का बारहवां सीजन जो था, इसने इसका सिलेक्शन प्रोसेस कंप्लीटली डिजिटल माध्यम से बनाया है, मतलब पूरी तरह से डिजिटलीकरण करते हुए आ, बनाया है amid the corona virus pandemic, यानी पेंडेमिक के बीच में डिजिटल प्रोसेस के थ्रू इस ट्वेल्थ सीजन बनाया जाएगा, ठीक है। Mega star Amitabh Bachchan on Wednesday said, Wednesday को अमिताभ बच्चन ने बोला, मेगा स्टार मतलब सुपरस्टार, बहुत बड़े स्टार, बोला he shot for social messaging videos, उन्होंने सोशल मैसेजिंग वीडियोस को शॉट किया है, एज वेल एज साथ ही साथ promos for the new show, और साथ ही साथ प्रोमो भी, प्रोमो का मतलब क्या होता है, जो पहली जो झलक होती है उसको कहते हैं। Promo for his new show, कौन सा शोज है, वो है कौन बनेगा करोड़पति, after ensuring that necessary precautions were in place. Shoot किया क्या क्या चीज, एक भाई सोशल मैसेजिंग का वीडियो उन्होंने शूट किया जिसमें वो कोरोना के बारे में बताएंगे, और दूसरा उन्होंने उसी के साथ ही साथ एज वेल एज का मतलब साथ ही साथ उन्होंने एक प्रोमो भी शो किया, शूट किया, वो है कौन बनेगा करोड़पति की। और ये सब शूटिंग से पहले उन्होंने सुनिश्चित किया, इंश्योर किया that necessary precautions were in place, कि क्या सभी नेसेसरी जो प्रिकॉशंस हैं वो लिए गए हैं या नहीं, ठीक है, इन सबको इंश्योर करते हुए उन्होंने ये शूट किया। In a post on in on his official blog, यानी ये ट्विटर और फेसबुक पर पोस्ट करते रहते हैं तो वहां से ये लिया गया है। A 77 year old veteran said, यानी ये 77 साल के वेटरन का मतलब होता है जब भी किसी भी इंसान जो किसी भी संस्था में हो और बहुत लंबे समय तक रह जाता है, अनुभव उसको मिल जाता है, उसको बोलते हैं वेटरन। तो अमिताभ बच्चन जी फिल्म इंडस्ट्री में बहुत बड़ा उनका अनुभव है, तो वो वेटरन है। तो सेवन सतहत्तर साल के एक अनुभवी यानी अमिताभ बच्चन जैसे अनुभवी ने कहा, all the video clips were shot in just one day, ये सभी वीडियो क्लिप्स शूट की गई हैं, शॉट की गई हैं सिर्फ और सिर्फ एक दिन में। सो यस आई वर्क, इसलिए हाँ मैंने काम किया, बट लेकिन सफिशिएंट प्रिकॉशंस, लेकिन एक एक ज्यादा से ज्यादा प्रिकॉशंस का मतलब होता है सुरक्षा, as much that could be taken, इतना कि जितना लिया जा सकता था, वॉज टेकन लिया गया, ठीक है। And what had been scheduled for two days, and जो कुछ भी दो दिनों के लिए शेड्यूल हुआ था, what had been scheduled for two days, जो कुछ भी दो दिनों में के लिए शेड्यूल हुआ था, was completed in one day, वो सभी कंप्लीट कर लिया गया एक दिन में ही।
Starting 6 PM ending a short while now, Bachchan wrote. Bachchan ने जो ब्लॉग में क्या लिखा कि 6 बजे से शुरुआत हुई है और ये जब जिस समय लिख रहे थे उस समय तक इन्होंने ये काम किया है। The actor said, the actor said, actor ने कहा, the social messaging video from authorities were made to acknowledge the health care workers whom he referred to as angels in white, leading the fight against the coronavirus pandemic. देखिए इन्होंने अभी पहले ही बताया कि दो वीडियोस इन्होंने शूट की हैं। पहला एक सोशल मैसेजिंग वीडियो था और दूसरा क्या था, वो कौन बनेगा करोड़पति का प्रोमो। तो सोशल मैसेजिंग में उन्होंने क्या बताया वही बता रहे हैं यहाँ पे। द एक्टर, एक्टर ने कहा सोशल मैसेजिंग वीडियोस जो है, जो कि अधिकारियों के द्वारा बनाई गई है, इसमें उन्होंने एक्नॉलेज किया है, स्वीकार किया है कि हेल्थ वर्कर जो हैं, जो इस काम में लगे हुए हैं, उन्होंने उनको रेफर संदर्भित किया है किस चीज से कि भाई वो स्वर्गदूत हैं, सफेद कपड़ों में वो स्वर्गदूत हैं, ठीक है। लीडिंग द फाइट, वो युद्ध कर रहे हैं against the corona virus pandemic, तो वो डॉक्टरों के सम्मान में ये वीडियो जारी हुआ है। Giving credence to them that deliver them that work assiduously, ये साथ ही साथ ये बल दे रहे हैं, क्रेडेंस दे रहे हैं, क्रेडिट दे रहे हैं जो इस परिश्रम लगातार अपना काम को परिश्रम के साथ कर रहे हैं। यू सो इसलिए कर रहे हैं ताकि हम, आप और हम, you and I can sleep in peace, हम शांति से सो सकें। पर्सनल ग्रेटिफिकेशंस, ये पर्सनल ग्रेटिफिकेशन का मतलब होता है, ग्रेटिफिकेशन का मतलब होता है कि जब आप संतुष्टि प्राप्त करते हैं, जैसे specially when gained from satisfaction of your desire, जब आपकी कोई इच्छा होती है और आप उसे प्राप्त कर लेते हैं तो उसको ग्रेटिफिकेशन बोलते हैं। तो पर्सनल ग्रेटिफिकेशन भी दे रहे हैं to many that ask and then the KBC की, sorry then the KBC pile of several. इसका मतलब है कि ग्रेटिफिकेशंस भी दे रहे हैं और फिर उसके बाद उनसे पूछा, वो बता रहे हैं कि हमने केबीसी भी, और उसके बाद जब ये वीडियो शूट हो गया तो उसके बाद क्या किया कि केबीसी के प्रोमो के लिए बहुत सारे छोटे-छोटे वीडियोस को, केबीसी पाइल, पाइल का मतलब होता है ढेर, यानी पाइल ऑफ सेवरल का मतलब ढेर, यानी केबीसी के कई सारे वीडियोस शूट हुए हैं। In all about 10 to 12 videos, कितने लगभग 10 से 12 वीडियोस, अ, अ, क्या कहते हैं शूट हुए हैं। And then hours of video recording, और उसके बाद, उसके बाद घंटों की video recording also for the same, इसी केबीसी के लिए ही एडेड, उन्होंने ऐसा उसमें लिखा। The twelfth season of the popular game show, यानी 12वां सीजन जो पॉपुलर गेम शो जो कि केबीसी है, ये होस्ट किया जाएगा किसके द्वारा, बच्चन साहब के द्वारा, has made its selection process completely digital amid the corona virus pandemic. इसने अपना सिलेक्शन प्रोसेस को पूरी तरीके से डिजिटल बना दिया है इस कोरोना वायरस पेंडेमिक के दौरान। अभी आपको जल्द ही इसका प्रोमो आपको वीडियो पे देखने को मिल जाएगा, क्योंकि अभी भी शूटिंग हुई, अभी इसमें बहुत सारे एडिटिंग होगी, उसके बाद ये हमें टेलीविजन के माध्यम से पता चलेगा और इसकी सारी मेथड्स हमको बता दिए जाएंगे कि कैसे हमें पार्टिसिपेट करना है। तो जो लोग भी केबीसी में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, मैं आपको अपडेट देता दे दूंगा, आप सभी लोग पार्टिसिपेट जरूर करिएगा। क्या पता यहाँ से भी आपकी किस्मत बदल जाए। जीतना ना जीतना बड़ी बात नहीं है, बड़ी बात यह है कि आप वहां पर उस स्टेज में पहुंचिए। He also address the speculations. Speculations का मतलब होता है जो गेस करते हैं हम लोग, अटकलें जो लगाते हैं उसको। उन्होंने बताया कि how the, जैसे कि अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा, पहली हेडिंग पढ़ी तो उसमें लिखा था कि अमिताभ बच्चन ने शूट किया इस सब चीज़ों को, तो फिर हमारे दिमाग में आया भाई लॉकडाउन है तो इन्होंने लॉकडाउन का उल्लंघन किया, तो इसीलिए वो जो अटकलें हैं उसको बताते हुए उन्होंने बतावा, बताया how the team will conduct the show, किस तरह से ये जो टीम है इस ये शो को कंडक्ट करेगी in the time of corona virus pandemic. उन्होंने ये भी बताया कि किस तरह से करेगी। There have been no definite answers, उसके कोई निश्चित आंसर्स तो नहीं है, बट लेकिन the authority hopes well and long, तो अथॉरिटी ने जो भी कुछ सोचा है वो बहुत अच्छा सोचा है। द एक्टर एडेड, एक्टर ने ऐसा बोला। For the season resistance registration promo, इस सीजन के रजिस्ट्रेशन का जो प्रोमो है, Bachchan had shot the video from his home, Bachchan ने अपने घर से ही इस वीडियो को शॉट कर लिया। Remotely directed by Dangal helmer Nitish Kumar, और ये रिमोटली डायरेक्टेड किया गया है, मतलब दूर से ही, यानी उन्होंने अपने घर में वीडियो बनाया फिर उसमें डायरेक्ट जो किया है वो दूर से ही दंगल के जो डायरेक्टर हैं, दंगल को जिन्होंने डायरेक्टर किया है, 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 हेलमर में एल साइलेंट होता है, हेमर इसको बोलते हैं, तो जो डायरेक्ट करता है उसको बोलते हैं। तो दंगल को डायरेक्ट करने वाले जो नितेश तिवारी हैं, इन्होंने ही ये रिमोटली इस चीज को भी डायरेक्ट किया है। ठीक है, यहाँ तक आपको समझ में आया। तो ये था हमारा आज का पैसेज। आई होप आपको बहुत कुछ समझ में आया होगा। आप इसकी पीडीएफ भी ले सकते हैं। और अब हम पढ़ते हैं आज के हम इस रूट वर्ड की, जो कि हमारा रूट वर्ड है पैथ। देखिए पैथ कहीं पे भी आपको देखने को मिल जाए तो आप उसकी सिर्फ और सिर्फ दो ही मीनिंग निकाल पाओगे और यहीं आपका पूरी वोकैब समाप्त हो जाती है जिसमें भी पैथ आपको दिख जाए, या तो फीलिंग के सेंस में होगा और या तो डिजीज के सेंस में होगा। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए आप एग्जाम्पल एंटीपैथी जब मैं बोलता हूं तो एंटीपैथी का मतलब है कि फीलिंग, पैथ का मतलब होता है फीलिंग और फीलिंग का अपोजिट यानी फीलिंग ऑफ इंटेंस डिसलाइक। ठीक है, डिसलाइक करने को क्या बोलते हैं, एंटीपैथी। एपैथी का क्या मतलब होता है, ए का मतलब होता है एब्सेंस, यानी जिसके अंदर इमोशन और इंथुजियाज्म ना हो उसको बोलते हैं एपैथी, यानी एकदम एकदम जिसके अंदर फीलिंग ही ना हो, ठीक है, उसको एपैथी बोलेंगे। एम्पैथी का क्या मतलब है, एम्पैथी का मतलब होता है कि किसी दूसरे के फीलिंग को, पैथी, पैथ को समझना, एम्पैथी हो गया। ठीक है, यहां तक क्लियर हुआ। आगे देखिए सिंपैथी में भी पैथी लगा हुआ है, तो दूसरों की फीलिंग को शेयर करना जो होता है वो सिंपैथी कहलाता है।
टेलीपैथी का मतलब, पैथी का मतलब फीलिंग और टेली का मतलब क्या होता है, दूर, यानी दूर से ही किसी के फीलिंग को समझ लेना, किसी से बातें कर लेना, वो टेलीपैथी कहलाता है। माइंड के, यानी extra sensory communication from one mind to another, तो ये हमारा टेलीपैथी हो गया। पैथेटिक किसे कहते हैं? पैथेटिक का मतलब होता है डिजर्विंग और इंसाइटिंग पिटी। तो यहाँ पर, यहाँ पर क्या है कि जो दया का भाव होता है, दया की, दया वाली जो भावना होती है ना, उसको पैथेटिक बोलते हैं, दया वाली भावना। अब यहाँ पर, यहाँ तक हमने जो पढ़ा ऊपर, ऊपर तक, ये क्या था, फीलिंग से रिलेटेड था। अभी जो हम नीचे पढ़ने जा रहे हैं ये हमारा किससे रिलेटेड है, डिजीज से रिलेटेड, ठीक है, डिजीज से रिलेटेड। तो पैथोजन की बात आती है, तो ये पैथोजन क्या है, यहाँ पे पैथो का मतलब क्या होगा, डिजीज, ठीक है। एनी और जन का मतलब क्या होता है, जनरेशन, यानी उत्पन्न करने वाला। तो यानी एनी डिजीज प्रोड्यूसिंग एजेंट जो होगा उसको क्या बोलेंगे, पैथोजेंस बोलेंगे, ठीक है। जैसे कोरोना क्या है, कोरोना एक पैथोजन है, एक बीमारी है, अ, को जन्म देने वाला वायरस है। पैथोलॉजिकल का मतलब यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे पैथो का मतलब होता है डिजीज और लॉजिकल का मतलब जो, अ, अ, कॉज्ड बाय और evidencing a mental disturbed condition, यानी इसका मतलब है कि पैथोलॉजिकल का मतलब होता है, यहाँ पर ये जो लिखा हुआ है ये एक्चुअली गलत लिखा हुआ है। पैथोलॉजिकल का मतलब होता है जो, अ, डिजीज को स्टडी करे उसको पैथोलॉजिकल बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पर दिया हुआ साइकोपैथ, साइको का क्या मतलब होता है, मेंटल, ठीक है, दिमागी रूप से, पैथ का मतलब होता है डिजीज, यानी जो बीमारी दिमागी रूप से बीमार है उसको क्या बोलेंगे, साइकोपैथ बोलेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे दिया हुआ है सोशियोपैथ। सोशियो का मतलब होता है सामाजिक और बीमार का मतलब बीमार, यानी जो एंटी सोशल हो, जो समाज में ना जाए, वो सामाजिक रूप से बीमार हो, मतलब वो समाज में जाने लायक ही ना हो, तो उसको बोलते हैं सोशियोपैथ। फिर है होम्योपैथ। होम्योपैथ का मतलब होता है कि पैथ का मतलब यहाँ पे बीमारी और होम्यो का मतलब जो घर, यानी घर की जो ज-, जरूरत के सामानों से जो बीमारी को दूर करते हैं वो होम्योपैथ है, ठीक है। आगे बात करते हैं एलोपैथ। एलोपैथ का मतलब होता है, पैथ का मतलब बीमारी, एंड इस, इसमें क्या होता है कि हम एक रेमेडीज का यूज करते हैं जो कि इफेक्ट ऐसा प्रोड्यूस करती है जिससे कि वो बीमारी जो है वो, अ, खत्म हो जाए, तो उसको एलोपैथ बोलते हैं। हाइड्रोपैथ का मतलब क्या होता है कि and the internal and external use of water in the treatment of the disease. Hydro का क्या मतलब होता है, वाटर, और वाटर से हम पैथ मतलब बीमारी को सही करें तो वो होता है हाइड्रोपैथी, ठीक है। यहां तक आपको क्लियर हो गया। फिर न्यूरोपैथ, न्यूरोपैथ का मतलब होता है any pathology of the peripheral nerves, यानी देखिए न्यूरोपैथी का मतलब होता है, पैथ का मतलब होता है डिजीज, और न्यूरो का मतलब क्या होता है, नर्व्स, यानी जो आपके, अ, नर्व्स होते हैं उसके द्वारा, तो नर्व्स के द्वारा जो डिजीज, अ, डिजीज के, अ, ए, उपचार होता है उसको बोलते हैं न्यूरोपैथी, ठीक है।
ऑस्टियोपैथी, पैथी का मतलब यहाँ पे भी वही है, और ऑस्टियो का मतलब क्या होता है, the therapy based on the assumption that restoring health is best accomplished by manipulating the skeleton and muscles. तो ऑस्टियोपैथ, ऑस्टियो का मतलब बेसिकली जानते हैं बोन से रिलेटेड है, ऑस्टियो का मतलब बोन से रिलेटेड होता है, और पैथी का मतलब बीमारी, यानी जो, जो भी बीमारियों को दूर करे, किस, किस, किस चीजों का यूज करके भाई, मसल्स और स्केलेटन को सही करके, तो उसको बोलते हैं ऑस्टियोपैथ। अब ऑस्टियोपैथ आपने देखा होगा, कई लोगों को आपने वीडियोस भी देखे होंगे कि ऐसे उनको लिटा दिया जाता है, फिर उनकी रीढ़ की हड्डी का मसाज किया जाता है, पैर वैर इधर उधर घुमाए जाते हैं, जिससे उनका जो बॉडी का स्ट्रक्चर है वो सही हो जाए, तो उनकी बीमारी भी सही हो जाएगी। मैं यहाँ पे ड्रॉ नहीं कर पा रहा हूँ, आप समझ लो, इमेजिन कर लो। तो इस तरह से जो होता है वो ऑस्टियोपैथ होता है। तो इस तरह से हमने पैथ से रिलेटेड जितने भी मीनिंग है हमने कवर कर लिए हैं, इससे ज़्यादा मीनिंग आपकी नहीं होगी। आपको एक साथ कम से कम यहाँ पे आपने 20 वर्ड्स सीख लिए हैं, और इसी तरह से आप हर रोज़ आप रूट वर्ड की सहायता से सीखते जाएंगे। तो जरा सा इमेजिन करिए कि अगर आप आज आपने देखा और आज आपने 20 वर्ड सीखे हैं, आप अगर 30 दिन लगातार देखते हैं तो आ, आपका कितना 600 वर्ड्स तैयार होगा, और अगर आप साल भर आप सीखते हैं तो कितना हो जाएगा, 7000 से भी ज़्यादा वर्ड्स आपके क्लियर हो जाएंगे, और वो भी चुटकियों में, ये रूट वर्ड टेक्निक के द्वारा। तो आप हमारे इस चैनल पे बने रहिए, और इसकी वीडियो की पीडीएफ अगर आप चाहते हैं तो आप हमारे channel KAG Education Telegram channel को आप ज्वाइन कर सकते हैं। KAG Education Telegram channel, आपको लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, वहां से आप ज्वाइन करके हमारे चैनल पे जा सकते हैं और इस वीडियो की पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, और प्लीज़ आप शेयर करिए वीडियो को, और जो भी लोग वीडियो देखें अगर उनको पसंद आता है तो आप इसको लाइक करिए, और नहीं पसंद आता तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। इससे मुझे पता चलेगा कि मेरी गलतियां कहाँ हैं। और अगर आपको कुछ अच्छा लगे तो आप बिल्कुल आप उसको कमेंट भी करिए, बताइए कि हाँ वीडियो मुझे अच्छी लगी, और नहीं अच्छा लगे तो आप मुझे ये भी बताइए। आपसे मेरा ये निवेदन है कि आप मुझे ये भी बताइए कि आखिर ये वीडियो आपको पसंद क्यों नहीं आई, इसमें मैं क्या इंप्रूवमेंट कर सकता हूँ। तो इसी के साथ ही आज मैं अलविदा लेता हूँ, कल मिलूंगा नए वीडियो के साथ। आई होप आपका दिन शुभ रहे और जय हिंद, जय भारत।